आरे क्या बात है पारो खता है सदियो बात तुम नहाई हो और पीले सुट में तो तुम कयामत लग रही हो कयामत चिफ्ट करना सुटे तो है कौन मुझे ऐसे क्यों टोकरा है आरे गुस्टा मत करो जानू मैं तुम्हारा पुराना आसिक हूँ इसका मतलब तुम मुझे बिलकुल नहीं जानती देख तू कोई अंबानी अंजाडी नहीं एसे मैं तुछे जानो ऐसी बात करती हो रानी अंबानी और अंजाडी भी मुझे देख कर लार टपकाते हैं और मुझे बहुत प्यार करते हैं और हमको अपने घर ले जाकर चुमा चाटी करते हैं एक तू घुमा फिरा के बात मत कर मेरे पास टायम नहीं है अब सिधा सिधा बता दे है तू कौन याद करो ओ दिन जब तू तीन साल की थी और मैं पांच साल का था और तुम सही से चड़ी पहना भी नहीं सीखी थी तब हम लोग साथ में हगने जाते थे और हम दोनों वहीं बैठ कर टिक टिक पत्थर बजाते थे अच्छा अब समझ में आया तो पास वाले मिसरा अंकल के नायक बेटा है जो बच्पन में प्यास लगने पर मूद कर खुद ही पी जाता था हाँ रानी तुमने बिल्कुल सही पैचाना अब याद करो ओ दिन जब हम पहली से लेकर हम अठमी कलास तक परे थे और तुम मुझसे बहुत प्यार करती थी तुम मुझसे वादा किया थाद मैं बड़ी हो जाऊंगी तो साधिक करूंगी आरे कमीने ऐसे कैसे बसालू तेरे साथ घर ये साधिक करना कोई बच्चों का खेल नहीं है उसके लिए घर परिवार गारी बंगला और पैसा और लड़का सरकारी जब करता है की नहीं ये सब देखना परता है अब तुम भी कान खोल कर सुन लो मैं भी ऐसा वैसा लड़का नहीं हूँ हमारे पैवार पूरे दस बिगा में फैला हुआ है और गाउं से लेकर सहर तक सभी मेरे दिवाने हैं और सबसे खास बात तो ये है मैंने भी पुलिस एस्पेक्टर के लिए एप जाम दिये हैं और बहुत जल्दी उसका रिजल्ट आने वाला है और तुम भी कान खोल कर सुन ले हमारे पैवार ही इस बिगा में फैला हुआ है और तेरे पास तो कोई जोब भी नहीं है इसलिए मैं तुसे साभी नहीं करूंगी आरे बेटा तो घर चल तेरी तो जोब लग गए पुलिस एक स्टेक्टर में अब तु आम इंसा नहीं रहा यह तो बड़ी अच्छी ख़वर है पापा चलो चल कर मोहलने वालों को पुड़ा गाउं में मिठाए खिलाते हैं वीडियो अच्छा बगा हो तो लाइक इन सुस्क्राइब करेगा दोस्तों को भी अप्लोग शेयर कर दिजि अब ले वीडियो में तक तक रिए सामने बाद बाय बाय शाल से यो